प्रश्न छः, सोहन द्वारा एक डिपार्टमेंटल स्टोर से खरीदी गई सामग्री का बिल निम्ना निम्नानुसार है, बिल की कुल राशि ज्ञात कीजिए। तो क्या भरना है यहाँ पे हमें, बिक्री कर रुपये में, यानी सामग्री का नाम दिया हुआ है, सामान का मूल्य दिया हुआ है और बिक्री कर प्रतिशत में दिया हुआ है। बिक्री कर रुपये में निकाल करके यहाँ पे भर देना है। तो प्रश्न छः का पहला क्या निकालना है, बिक्री कर, बिक्री कर निकालना है रुपये में। तो देखिए बिक्री कर बराबर लिखेंगे 250 का 4%। सामान का मूल्य कितना है 250 रुपया, बिक्री कर दिया हुआ है 4%, तो बिक्री बिक्री कर प्रतिशत में दिया हुआ है, बिक्री कर रुपये में निकालना है। तो 250 का 4% कर देंगे, यानी का मतलब होता है गुना, तो 250 गुना चार बटा सौ लिख लेंगे प्रतिशत हटा करके, पच्चीस चौक सौ काट लेंगे, पच्चीस से दस बार में काट लेंगे दो सौ पचास, तो कितना आ गया दस रुपया, दस रुपया। तो बिक्री का रुपये में कितना हो गया दस रुपया। तो क्या भर देंगे हम पहला में दस रुपया। दूसरा फिर लिखेंगे बिक्री कर बराबर तीन सौ का दस प्रतिशत। तो यहाँ पे सामान का मूल्य है तीन सौ, यानी क्रॉकरी, क्रॉकरी का मूल्य है तीन सौ और उस पर बिक्री कर लग रहा है दस प्रतिशत। तो बिक्री कर रुपया में कितना होगा तीन सौ का दस प्रतिशत, यानी तीन सौ का मतलब होता है गुना, तो दस बटा सौ लिख लेंगे। एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य, कितना आ गया तीस रुपया। तो क्रॉकरी पे बिक्री कर कितना लग रहा है तीस रुपये का। तीसरा बिक्री कर बराबर, तो यहाँ पे एक किलोग्राम घी का लग रहा है दो सौ साठ रुपया, कितना लग रहा है दो सौ साठ, उस पे बिक्री कर लग रहा है पाँच प्रतिशत, तो दो सौ साठ का पाँच प्रतिशत निकाल देंगे तो आ जाएगा बिक्री कर रुपये में, प्रतिशत में दिया हुआ है बिक्री कर, तो इसको रुपये में निकालना है। तो दो सौ साठ का, का मतलब होता है गुना, दो सौ साठ गुना पाँच बटा सौ कर लेंगे, एक शून्य से एक शून्य कट गया, पाँच दूना दस, तेरह दूना छब्बीस, यानी कितना आ गया? तेरह रुपया। तो हम क्या भर देंगे वहाँ पे तीसरा में? तेरह रुपया, यानी बिक्री कर आ गया रुपये में कितना? तेरह रुपया। चौथा में है सामान का मूल्य, क्या नहीं निकालना है हमें? बिक्री कर। तो मूंग दाल एक किलोग्राम का मूल्य है साठ रुपया, उस पर बिक्री कर लग रहा है दो प्रतिशत। तो बिक्री कर रुपये में कैसे निकालेंगे? तो साठ का दो प्रतिशत कर देंगे, का मतलब होता है गुना, यानी साठ गुना दो बटा सौ, प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ आ जाएगा। पचास दूना सौ, एक शून्य से एक शून्य कितना आ गया? छः बटा पाँच प्रतिशत। अब छः को पाँच से भाग देंगे तो आ जाएगा एक, एक बार में लगेगा एक बचेगा तो दशमलव देंगे तो दस हो जाएगा, यानी पाँच दूना दस, यानी एक दशमलव दो शून्य रुपया। तो साठ का दो प्रतिशत कितना होगा? एक दशमलव दो शून्य। तो एक किलो मूंग दाल पे बिक्री कर लग रहा है एक दशमलव दो शून्य रुपया। तो इस तरह प्रश्न छः हल करेंगे।